नबसकार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में स्वागत करता हूँ इस यूडियो में मुझे आप सभी स्टुडेंट और पेर्ट्स के साथ इंपोर्टेंट रूल्स और रेगुलेशन शेयर करनी है तो इस साल से आप सभी स्टुडेंट को या पता होना चाहिए कि अगर आप इंडिया से बाहर M.E.B.S करना चाहते हैं यानि M.E.B.S एमडरोट में आप पढ़ाई करना जाना चाहते हैं तो कुछ रूल्स और रेगुलेशन बने हैं जो आपका फॉलो करने पढ़ेंगे और इस में से सबसे बड़ी चिंज़े से हैं कि इस साल से 2019 academic year से NEET के examination compulsory रहेगी उन सभी student के लिए जो इंडिया से बाहर M.E.B.S पढ़ना चाहते हैं यानि अगर आप कोई दुसरी country में M.E.B.S प्लानिंग कर रहे हैं तो एक important rules यह हैं कि आपको NEET के examination देने पढ़ेंगी अब धियान रखें जैसे ही आप NEET qualify होते हैं तो आपको MCI से एक permission certificate मिल जाएगा और वो certificate का यह मतलब होता है कि आप इंडिया के बाहर जाने के लिए eligible है तो main criteria यह हैं सबसे बड़ा change यह है कि इस साल implement हुआ है इससे पहले 2017-2018 में यह था कि अगर student चाहे तो अपने हिसाब से बाहर जाकर पढ़ाई कर सकता है इससे 2018 में भी one time exemption दिया था student को लेकिन 2019 में Supreme Court ने यह clear कर दिया है MCI ने भी यह clear कर दिया है कि अगर आप इंडिया से बाहर MBBS की पढ़ाई करना चाहते हैं तो NEET का examination आपके लिए compulsory है आपको NEET qualify होना है उसके बाद आपको MCI से permission मांग कर इंडिया से बाहर जा सकते हैं तो अगर आप ऐसा कोई student हो या आप ऐसा कोई student को जानते हो जो MBBS abroad में पढ़ना चाता है क्योंकि वहां की fees काफे कम रहती है काफे सारे medical college ऐसे भी है इंडिया से बाहर जिनकी fees इंडिया से कम रहती है तो अगर आप ऐसे कोई student को जानते हो ये वीडियो आप उनके साथ जरूर शेयर कर दे ताकि उनको भी ये नए rules और regulations के बारे में पता चल जाए बस इतना सा information मुझे आप सभी student के साथ शेयर करना था अगर आपको कोई doubt हो तो मुझे नीचे comment का जरूर पूछ सकते हैं आपको ये वीडियो पसंद आए और आप ऐसे वीडियो और देखना चाते हूं तो नीचे जो like का बटन है जो subscribe का बटन है साथ notification bell दवा दिचे धन्यवाद